Hi, this is Geetanjali. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे MPLRC का फर्स्ट वीडियो। ये वीडियोस जो चल रही हैं ये पेड कोर्स है। ये एक फर्स्ट वीडियो है जो कि पब्लिक की जा रही है। उस पेड कोर्स में से ये पब्लिक करने का पर्पज़ यही है ताकि आप जिन भी लोगों को ये क्वेश्चन है कि क्लासेस किस तरह से होंगी और आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि डेमो क्लास किस तरह की है, तो एक जो फर्स्ट हमारा पेड कोर्स का फर्स्ट वीडियो है वो मैं शेयर कर रही हूँ। इसके बाद से अब फर्स्ट वीडियो जो है वो स्टार्ट होगी। उसके अकॉर्डिंग अगर आपको लगता है कि वो आपको समझ में आ रहा है या आगे फर्दर आपको ये MPLRC कंटिन्यू करना है तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिए, प्लीज़ व्हाट्सएप ही कीजिएगा या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं और मेल आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे MP land revenue code 1959। Start करते हैं इसकी डेट ऑफ इन्फोर्समेंट से। MPLRC इन्फोर्स में आया 2 अक्टूबर 1959 से। उसके साथ ही हमें ये भी पता है कि MPLRC 1959 में 2018 में एक मेजर अमेंडमेंट हुई थी। इस अमेंडमेंट को गवर्नर ने असेंट दी थी 23 जुलाई 2018 को और ये पब्लिश हुआ था गैजेट में, या फिर हम कहें कि ये इफेक्ट में आया था 27 जुलाई 2018 से। ये इन्फोर्समेंट की डेट हमें ध्यान रखनी है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। उसके साथ ही MP land revenue amendment act 2009 आया, जिससे कि एमपी लैंड रेवेन्यू कोड में एक मेजर अमेंडमेंट की गई है। इस एक्ट को गवर्नर से असेंट मिली थी 7 फरवरी 2020 को, वहीं ये पब्लिश हुआ था गैजेट में 12 फरवरी 2020 को। यानी कि ये 2009 का जो अमेंडमेंट एक्ट है ये इफेक्ट में आया 12 फरवरी 2020 से। अब यहाँ पे आगे जब हम फर्दर MPLRC को कंटिन्यू करेंगे तो जो भी 2019 की लेटेस्ट अमेंडमेंट है उस लेटेस्ट अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग ही हम इस बेयर एक्ट को कंप्लीट करेंगे। अब हम सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं कि MPLRC कहाँ पर अप्लाई होगा, यानी कि इसका एक्सटेंट कहाँ है, ये कहाँ तक अप्लाई होगा किसी स्टेट में। तो उसके लिए हम पढ़ेंगे सेक्शन 1 जो कि डील करता है short title, extent and commencement. देखिए ये जो कोड है इसे हम कहेंगे MP land revenue code 1959। अब इसका एक्सटेंट कहाँ तक है उसे देखते हैं। देखिए एमपी लैंड रेवेन्यू कोड पूरे एमपी पर लगता है, पूरे Madhya Pradesh पर लगता है, पर इसकी कुछ एक्सेप्शन है। वो कहते हैं कि ये मान लीजिए ये जो स्क्वायर बनाया गया है, ये जो बॉक्स बनाया है, मान के चलते हैं ये लैंड है। अगर ये लैंड रिजर्व्ड या प्रोटेक्ट कर ली गई है फॉरेस्ट के लिए इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 के अकॉर्डिंग, तो इस पे MPLRC के प्रोविजंस अप्लाई नहीं होंगे। पर इसकी भी एक एक्सेप्शन है, वो ये कि ये जो लैंड है, हमने सबसे पहले ये बोला कि इसके ऊपर MP land revenue code apply नहीं होगा, पर वो कहते हैं कि ये जो चार प्रोविजंस हैं इनसे रिलेटेड प्रोविजंस और ये प्रोविजंस इस लैंड पर भी अप्लाई होंगे। क्या क्या वो प्रोविजन है? सबसे पहला प्रोविजन है वो प्रोविजन जो कि लैंड रेवेन्यू की पेमेंट की लाइबिलिटी से रिलेटेड है, वो इस लैंड पर अभी भी अप्लाई होंगे फॉरेस्ट के लिए रिजर्व होने के बाद भी। और उसके बाद अगर इस लैंड पर किसी लैंड रेवेन्यू की असेसमेंट करनी है क्योंकि इस लैंड को यूज़ किया जा रहा है, तो उसके प्रोविजन भी इस लैंड पर अप्लाई होंगे। साथ ही अगर लैंड रेवेन्यू की रियलाइजेशन से रिलेटेड प्रोविजन जो भी हमें इस कोड में दिए गए हैं वो भी अप्लाई होंगे, और, और सभी एंसिलरी प्रोविजन जो कि इनसे रिलेटेड हैं, इन तीन पर्पसेस से रिलेटेड कोई भी प्रोविजन है तो वो इस लैंड पर जो कि रिजर्व हो चुकी है फॉरेस्ट के लिए वो अप्लाई होगा, बाकी पूरा कोड इस लैंड पर अप्लाई नहीं होगा। उसके साथ एक और प्रोवाइजो इन्होंने ऐड किया है, वो कहते हैं कि अगर ये लैंड सेक्शन 59 में दिए गए पर्पसेस के लिए यूज होती है तो फिर उस पर पूरा MPLRC apply होगा। I hope जो इसका एक्सटेंट है वो क्लियर हो गया होगा। रिवाइज कर लेते हैं क्या। सबसे पहला तो ये जो कोड है ये पूरे Madhya Pradesh पर लगता है, पर अगर कोई लैंड फॉरेस्ट के लिए रिजर्व या प्रोटेक्ट कर ली गई है इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 के अकॉर्डिंग, तो इस पे land revenue code, MP land revenue code के प्रोविजंस अप्लाई नहीं होंगे, पर इन तीन चार प्रोविजंस को छोड़कर। साथ ही अगर इस लैंड को जो कि फॉरेस्ट के लिए रिजर्व और प्रोटेक्ट कर ली गई है, अगर इस लैंड का यूज सेक्शन 59 में दिए गए यूजेस के अकॉर्डिंग यूज किया जा रहा है, यानी इस लैंड को ऐसे यूज किया जा रहा है जो कि 59 में दिया गया है, तो फिर इस पे MPLRC apply होगा। I hope section 1 clear हो गया होगा। उसके बाद स्टार्ट करते हैं चैप्टर 2। चैप्टर 2 का फर्स्ट सेक्शन है constitution of board of revenue. उसके बाद अब स्टार्ट करते हैं MP land revenue code का चैप्टर नंबर 2, जो कि डील करता है Board of Revenue से। यहाँ पे हमें हर चैप्टर का नंबर और हर चैप्टर का नाम और साथ ही इस पर्टिकुलर चैप्टर में कितने सेक्शन इंक्लूड होते हैं, कहाँ से कहाँ तक के सेक्शन हैं, ये हमें ध्यान में रखना है। उसके बाद स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 2 से, जो कि डील करता है Board of Revenue से। इस चैप्टर 2 में प्रोविजन कवर होते हैं सेक्शन 3 से लेकर सेक्शन 10 तक। स्टार्ट करते हैं सेक्शन 3 से। सेक्शन 3 डील करता है constitution of board of revenue. जो Board of Revenue होगा उसके अंदर कौन-कौन होगा, तो यहाँ सेक्शन 3 सब सेक्शन 1 में कहते हैं कि इस Board of Revenue में एक President होगा और दो या दो से ज़्यादा मेंबर्स होंगे। ये वो मेंबर होंगे जिन्हें State Government time to time appoint करेगी। तो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि Board of Revenue में कौन-कौन होता है। तो एक होते हैं President और मेंबर दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, और ये मेंबर वो मेंबर होंगे जिन्हें State Government appoint करेगी टाइम टू टाइम। उसके बाद सेक्शन 3 सब सेक्शन 2 में ये बात करते हैं कि इस MP Land Revenue Code 1959 के आने से पहले जो Board of Revenue को कंट्रोल कर रहे थे, जो भी Board of Revenue का काम है उसके लिए जो पर्सन्स थे, उसके लिए जो Board of Revenue था इस एक्ट के आने से पहले, तो इस एक्ट के आने के बाद जो भी यहाँ पे President थे या मेंबर थे वो अब इस एक्ट के आ जाने के बाद Board of Revenue के ही President और मेंबर माने जाएँगे। जो यहाँ पे President थे वो यहाँ के फर्स्ट President माने जाएँगे, जो यहाँ के मेंबर्स थे वो यहाँ के फर्स्ट मेंबर माने जाएँगे। यानी, यानी कि है क्या कि इस एक्ट के आने से पहले Board of Revenue में जो भी पर्सन्स थे, जो भी जो भी President था या जो भी मेंबर थे, इस एक्ट के आ जाने के बाद वो ऐसे माने जाएँगे जैसे कि इस एक्ट में ही Board of Revenue constitute हुई हो, और जो यहाँ के President थे वो इस एक्ट के आने के बाद फर्स्ट President माने जाएँगे, और जो यहाँ के मेंबर थे वो इस एक्ट के आ जाने के बाद फर्स्ट मेंबर्स माने जाएँगे। अब ये सारी बातें हमें सब-सेक्शन 2 और सब-सेक्शन 3 में ही कही गई हैं। इसे पढ़ते हैं बेयर एक्ट से। ये कहते हैं section 3 sub section 2, the Board of Revenue as constituted and functioning for several region of this state, of this state यानी Madhya Pradesh, immediately before coming into force of this code. इस Code से आने से पहले जो भी Board of Revenue इस Madhya Pradesh स्टेट के सारे जो फंक्शन थे उनको देख रहे थे, hereinafter in this chapter refer to as existing board, shall with effect from the date of coming into force of this code, इस एक्ट के आ जाने के बाद be deemed to be the Board of Revenue for Madhya Pradesh constituted under this act. वो इस एक्ट के आ जाने के बाद Madhya Pradesh के Board of Revenue माने जाएँगे। उसके बाद अगर आप सब-सेक्शन 3 देखेंगे तो ये कहते हैं President and member of the existing board shall be the first President and members respectively of the Board of Revenue for Madhya Pradesh. तो ये था हमारा Board of Revenue जिसमें एक President और दो से ज़्यादा मेंबर्स हो सकते हैं। इन मेंबर्स को State Government appoint करेगी। उसके बाद डिस्कस करते हैं सेक्शन 4 जो कि डील करता है principal seat and other places of sitting of Board of Revenue.
यहाँ जो सेक्शन 4 है ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। ये सेक्शन 4 से क्वेश्चन एमपी सिविल जज में 1996 में पूछा गया था। उसके बाद एमपी पीसीएस में 1997 में पूछा गया था। उसके बाद एमपी हायर जुडिशियल सर्विसेज में 2010 में पूछा गया था सेक्शन 4 से क्वेश्चन। सेक्शन 4 में क्या बात की गई है कि ये जो Board of Revenue constitute होगा, इसकी principal seat कहाँ पे होगी और अदर सेटिंग्स कहाँ पर होगी। तो यहाँ सेक्शन 4 सब सेक्शन 1 में ये कहते हैं कि जो principal seat होगी वहाँ होगी जहाँ State Government notify करेगी, जहाँ पे State Government प्लेस फिक्स करेगी वहाँ पर होगी इस Board of Revenue की principal seat. उसके बाद सेक्शन 4 सब सेक्शन 2 में बात की गई है अदर प्लेस की। सब सेक्शन 1 में तो बात कर दिया कि principal seat कहाँ पे होगी, जहाँ State Government notify करेगी। किसी और जगह पर भी ये प्रिंसिपल और ये मेंबर्स बैठ सकते हैं, पर ये और प्लेस कौन सा होगा ये भी State Government ही फिक्स करेगी। पर इस केस में जब अदर प्लेस फिक्स किया जाएगा तो State Government कंसल्टेशन करेगी President के साथ। President के साथ कंसल्ट करने के बाद कोई और जगह फिक्स की जा सकती है इस President और मेंबर्स के बैठने के लिए। यही बात की गई है सब सेक्शन 2 में। उसके बाद आते हैं सेक्शन 5 पे। सेक्शन 5 डील करता है condition of services of member of board. Section 5 MP PCS में 1997 में पूछा गया क्वेश्चन है। सेक्शन 5 डील करता है condition of service of member of board. यहाँ सेक्शन 5 सब सेक्शन 1 में ये बात करते हैं कि एक मेंबर जो कि एब्सेंट रहने की वजह से या फिर किसी और कारण से अपनी जो उसकी ऑफिशियल ड्यूटी है उसको परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, तो फिर State Government चाहे तो notification से किसी और पर्सन को कितना भी टाइम तक के लिए मेंबर appoint कर सकती है। उसके बाद आते हैं सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 पे। सब सेक्शन 2 में बात की गई है President और मेंबर्स की सर्विसेज के टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में कि किन टर्म्स एंड कंडीशन पर इनकी सर्विसेज होगी। तो यहाँ सब सेक्शन 2 में कहते हैं कि अगर इस Code में कोई एक्सप्रेस प्रोविजन दिए गए हैं इनकी टर्म्स और कंडीशन के लिए तो वो, और उसके साथ ही अगर कोई ऑलरेडी पहले से कोई Board of Revenue एग्जिस्ट करता था और उसके लिए State Government ने खुद से कोई टर्म्स कंडीशंस बनाई हुई थी, तो वो टर्म्स कंडीशन अब इन मेंबर्स पर, इन इस President पर और इन मेंबर्स पर भी लगेंगी जब तक कि वो कंडीशन State Government मॉडिफाई या फिर सुपरसीड ना कर दे।
है क्या कि इन President और मेंबर्स के लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होंगी। पहली तो टर्म्स एंड कंडीशन हमें एक्सप्रेसली अगर प्रोवाइड की गई हैं इस Code में तो वो, और साथ ही अगर इनके appoint होने से पहले जो भी Board of Revenue थे उनके लिए State Government ने जो भी टर्म्स कंडीशन फिक्स की हुई थी वो टर्म्स कंडीशन इन पे अप्लाई होगी तब तक के लिए जब तक State Government उसको मॉडिफाई या सुपरसीड ना कर दे। उसके बाद आते हैं सेक्शन 5 के सब-सेक्शन 3 पे। यहाँ पे बात की गई है कि जो इस Board of Revenue के मेंबर्स होंगे उनकी एलिजिबिलिटी क्या है, क्या क्वालिफिकेशन होगी जिसे कि Board of Revenue का मेंबर बनाया जाएगा। तो यहाँ ये कहते हैं कि Board of Revenue के मेंबर बनने के लिए फर्स्ट एलिजिबिलिटी है कि वो एक ऐसा पर्सन होना चाहिए जो कि हाई कोर्ट का जज appoint किया जा सकता है। दूसरी कंडीशन कि या फिर वो रेवेन्यू ऑफिसर होना चाहिए। तीसरी कंडीशन कि वो एक कलेक्टर की रैंक से कम का ऑफिसर नहीं होना चाहिए और उस ऑफिशियल ड्यूटी को उसने कम से कम 5 साल तक किया हो, यानी कि एक ऐसा ऑफिसर जो कि 5 साल तक ऑफिसर रहा है और ये ऑफिसर कलेक्टर की रैंक से कम का नहीं है, तो ये सभी लोग एलिजिबल हैं Board of Revenue का मेंबर बनने के लिए। ये था हमारा सेक्शन 5 जो कि डील करता था कि मेंबर अगर अपनी ड्यूटी नहीं करेंगे तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंस होंगे, और जो भी President हैं और जो मेंबर हैं उनकी सर्विसेज के टर्म्स कंडीशन क्या होंगे। तीसरा, जो भी मेंबर appoint किए जाएंगे इस Board of Revenue के उनकी एलिजिबिलिटी क्या है। उसके बाद डिस्कस करते हैं सेक्शन 6 जो कि डील करता है सैलरी एंड अलाउंसेस। यहाँ जो Board of Revenue के मेंबर हैं इनको सैलरी और अलाउंस कहाँ से और कौन देगा, तो ये बात की गई है सेक्शन 6 में। तो इन मेंबर्स को जो सैलरी और अलाउंसेस दिए जाएंगे तो जैसा कि State Government कहेगी उसी के अकॉर्डिंग दिए जाएंगे, यानी State Government के रूल्स के अकॉर्डिंग इन्हें सैलरी और अलाउंस मिलेगा। साथ ही इनकी जो ये सैलरी है ये मिलेगी इन्हें कंसोलिडेटेड फंड से। जो भी जजेस होते हैं उनको भी जो सैलरी मिलती है वो कंसोलिडेटेड फंड से ही मिलती है। सेम इसी तरह जो रेवेन्यू Board के मेंबर हैं उनकी सैलरी भी कंसोलिडेटेड फंड से ही जाएगी। उसके बाद आते हैं सेक्शन 7 पे। सेक्शन 7 डील करता है जुरिस्डिक्शन ऑफ द Board. यहाँ जो इनके मार्जिनल नोट है ना, सेक्शन नंबर और सेक्शन का मार्जिनल नोट, ये ध्यान में रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। सेक्शन 7 डील करता है जुरिस्डिक्शन ऑफ Board. तो इस Board के पास वो सभी पावर्स हैं जो इस Code में इस Board को दी गई हैं। साथ साथ अगर कोई एनेक्टमेंट है इनकी पावर से रिलेटेड, इनकी पावर से रिलेटेड, इनके जुरिस्डिक्शन से रिलेटेड, तो उन एनेक्टमेंट में जो भी पावर्स इनको दी गई हैं वो सब पावर इनके पास हैं।
और जो भी पावर State Government ठीक समझे वो सभी पावर्स इनके पास हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दी गई सभी पावर्स भी इन Board of Revenue के पास हैं। उसके बाद आते हैं सेक्शन 8 पे। सेक्शन 8 डील करता है power of superintendence of board. यहाँ ये सेक्शन 8 में कहते हैं कि जो भी अथॉरिटीज हैं जिनके ऑर्डर की अपील Board of Revenue में जाएगी तो Board of Revenue के पास उन सभी अथॉरिटीज के ऊपर एक सुपरिटेंडेंस है, ये उनसे जो भी उन्होंने काम किया है उसको मंगवा भी सकते हैं। उसके बाद डिस्कस करते हैं सेक्शन 9। सेक्शन 9 डील करता है exercise of jurisdiction by single member and benches. यहाँ सेक्शन 9 में बात की गई है कि एक Board अपनी Board की पावर और फंक्शन को एक्सरसाइज करने के लिए रूल बना सकती हैं। ये रूल बनाए जाएंगे एक या एक से ज़्यादा मेंबर्स की बेंच द्वारा, और जब इस तरह से रूल बना लिए जाएंगे और ये मेंबर्स की बेंच अगर इन रूल्स के अकॉर्डिंग, इन पावर्स के अकॉर्डिंग किसी मैटर को डिसाइड करती हैं तो ये मैटर ऐसा माना जाएगा जैसे कि Board ने ही डिसाइड किया हो। यही बात की गई है सेक्शन 9 में। उसके बाद डिस्कस करते हैं सेक्शन 10 जो कि डील करता है cases pending at commencement of court. Section 10 पूछा गया था MPPSC 1997 में। यहाँ ये कहते हैं कोई भी अपील, कोई भी रिवीजन की एप्लीकेशन या कोई और भी प्रोसीडिंग अगर चल रही है इस एक्ट के आने से पहले Board के सामने, तो वो सभी प्रोसीडिंग इस एक्ट के आ जाने के बाद जो रेवेन्यू Board कॉन्स्टिट्यूट होगा उसके द्वारा सुनी जाएंगी। तो यहाँ कंप्लीट होता है हमारा चैप्टर 2 जिसमें प्रोविजन हमने कवर करे हैं सेक्शन 3 से लेकर सेक्शन 10 तक। ये थी हमारे MPLRC का चैप्टर 1। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी और अगर आप इस पेड कोर्स को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर या फिर जो हमारा मेल आईडी है उस पर आप हमें मेल करके और फर्दर जो डिटेल्स हैं वो ले सकते हैं। Thank you.